राधे राधे, जय श्री महाकाल, जय Mahakali. Happy Dhanteras, happy Roop Chaturdashi, happy Diwali, happy new year. पांच पंच दिवसीय यह प्रोग्राम आपके लिए बहुत ही अच्छा हो, ऐसा आशीर्वाद देता हूं। पांच दिवस तक आप यह बहुत अच्छी धूमधाम से इस त्योहार को मनाएं। आप इतना भी ध्यान रखिए क्योंकि अपना स्वास्थ्य और सेहत को भी बनाना बहुत जरूरी है। इसके अंतर्गत दीपावली के अंतर्गत पटाखे जो बहुत सारे फूट रहे हैं, उसके कारण बहुत सारा प्रदूषण, वायु प्रदूषण हो रहा है, जिससे लोगों को अस्थमा वालों को भी बहुत प्रॉब्लम होती है। मैं रात के डेढ़ बजे वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि अभी मेरे पास बिल्कुल भी समय नहीं मिल पा रहा, इतने सारे मैसेज आ रहे हैं। सभी को मैं इस वीडियो के माध्यम से दीपावली की बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं और अपना आशीर्वाद देता हूं। हमेशा आप लोग खुश रहिए, आबाद रहिए, हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए, अपने परिवार के साथ साथ पड़ोसियों का भी ध्यान रखें और पड़ोसियों से भी प्रेम बनाए रखिए। झूठ मत बोलिए, एक दूसरे से चुगली मत कीजिए, ब्राह्मण की बुराई कभी मत कीजिए। देखिए अभी इस तिथियों के अंतर्गत बहुत सारे ऐसे उतार चढ़ाव देखने मिल रहे हैं कि तिथियां क्षय हो रही है, इसके कारण लोगों को पता ही नहीं लग रहा है किस दिन धनतेरस बनाए, किस तरह दिन रूप चतुर्दशी बनाए, किस दिन दिवाली बनाए। तो आपको मैं बता दूं, देखो ये तो भाव के और बिल्कुल मैं आपको बता रहा हूं, अवश्य ही अवश्य इस चीज के लिए मैं बताने जा रहा हूं कि जैसे अमावस्या होगी तो वह क्या क्रम से ही आपको जोड़ना पड़ेगा। जिस तरह से धनतेरस है उसके दूसरे दिन रूप चतुर्दशी और रूप चतुर्दशी के दूसरे दिन दीपावली है। आप इस तरह से ही आप त्योहारों को मनाइए, दिन को खंडित मत कीजिए। जिस तरह कहते हैं कि यम का दीपक हमें रूप चतुर्दशी के लिए बहुत महत्वपूर्ण स्थान या भूमिका निभाता है, तो रूप चतुर्दशी के दिन यम का दीपक भी आप कीजिए। कैसे करना है, सात अनाज की ढेर ले लीजिए, सात अनाज ले लीजिए, सात प्रकार के अनाज लीजिए, उसे घर के दक्षिण दिशा में आप इकट्ठा करके रख दीजिए। ऊपर से आप सरसों के तेल के चार मुंहिए दीपक बनाइए, उसमें चार बाती रखिए, चार मुहिए बाती रखिए और उसे साउथ डायरेक्शन में रखकर आप जला सकते हैं। घर का जो भी बड़ा इंसान है वह उसके हाथ से दीपक का यह पूजन करना बहुत ही शुभ माना जाता है। माना जाता है कि यम का दीपक करने से रूप चतुर्दशी के अंतर्गत अगर आप यम का दीपक करते हैं तो आपको मरण उपरांत, मरण के बाद आपको यमलोक में इतनी यातनाएं नहीं, पीड़ा नहीं झेलनी पड़ती। आपने गरुड़ पुराण सुनी होगी तो किस तरह से पाप कर्मों के यातनाएं ऊपर हमें धर्मराज देते हैं, उस तरह से आपको यह यातनाएं नहीं सहनी पड़ेगी। आप यम जी का दीपक अवश्य कीजिए। बहुत सारे लोग इस दिन लोगों, गरीब लोगों को काले कंबल बांटने की भी प्रथा है, काले कपड़े बांटने की प्रथा है, तो आप यह भी कीजिए। आपकी इच्छा है तो उनको खाना खिलाइए, भोजन कीजिए, जल का दान कीजिए, पानी के अंदर दीप दान जरूर कीजिए। इस दिन दीप दान का भी बहुत महत्व। और कार्तिक महीना चल रहा है तो आप समझ सकते हो कार्तिक महीने के अंदर अगर आप दीपदान करते हो तो कितना अच्छा आपको फल प्राप्त होता है। धन लक्ष्मी की पूजा कीजिए। आपको पता, अभी मैं, मुझे बहुत सारे मैसेज ऐसे आ रहे थे कि सर हम बहुत कंफ्यूज है, हमारे लिए सही या फिक्स तारीख नहीं पता लग रही। तो आप एक काम कीजिए, धनतेरस से धनतेरस जैसे ही अगर आप बना रहे हो तो उसके जस्ट दूसरे दिन आप रूप चतुर्दशी मना लीजिए। रूप चतुर्दशी के दूसरे दिन अमावस आ जाएगी तो वह दीपावली आ जाएगी। शुभ दीपावली आप सभी को और बहुत सारा प्यार आशीर्वाद, ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए। जय श्री महाकाल।